Hello guys, what is up, welcome back to Minecraft episode number six, tips and tricks episode number seven I think, not six, seven. So पिछले एपिसोड में मैंने आपको कहा था कि आप किस तरीके से mining कर सकते हो इनिशियल फेज में, और मैं आज आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप caves को explore कर सकते हो। जब आपके पास आयरन गोल्ड वगैरह आ जाएगा, जब आप पूरी तरीके से प्रिपेयर हो जाओगे, तब आपको caves को किस तरीके से explore करना है इसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए, हमने पिछली बार एक घर पकड़ लिया था जो कि था ये, ये टॉवर, ये हमने पकड़ लिया था। तो विलेजर तू क्या कर रहा है यहाँ पर, चल निकल ऐसे बाहर, बाहर निकल, मैं ना गुद्दी तोड़ दूंगा तेरी, चल निकल निकल निकल, पहली फुर्सत में निकल निकल, अरे निकल भाई निकल, निकल रहा है कि नहीं तू, ले निकल अभी निकल, अब दी, देखियो मत मुझे घर में। हाँ ओके चलो। तो भैया यहाँ पर हमारी केव थी, वही इसने ठीक कर दिया इसका घर। पिछले एपिसोड में हमने इसी घर में क्यों, यही घर था ना वो, यही घर था ना कि दूसरा था, एक मिनट सॉरी गाइस मुझे चेक करना, ये था शायद से। रुको भैया, मेरी केव थी वहां पर, मैंने बहुत मेहनत से बनाई हुई थी। केव नहीं बोल, बोल सकते, mining बेस बनाया था। हाँ ये रहा वो, अरे रुको रुको, हाँ चलो। सो हम आ चुके हैं हमारे घर में। अब देखो, आपने जब कल इनिशियल फेज में जब आपने mining की तब आपको आयरन बहुत सारा मिल गया, तब थोड़ा सा रेड स्टोन मिल गया, और किस्मत हो गई तो किसी को किसी को डायमंड मिल गया होगा, गोल्ड मिल गया होगा। तो सबसे पहले आपको जो मैंने कहा था फर्नेस में आपने सारा आयरन पिघाल लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको आपके वेपन्स को अपग्रेड करना है। जैसे कि पिकेक्स को मैंने कर लिया आयरन का, फिर मैंने स्वॉर्ड को कर लिया आयरन का। ये क्रिएटिव मोड में हूँ इसलिए मुझे सब कुछ इजीली मिल रहा है और मैं कर सकता हूँ, सब कुछ मुझे एक्सेसिबल है। सर्वाइवल मोड में ऐसा नहीं होता, ठीक है। ये क्रिएटिव मोड बस प्रैक्टिस के लिए होता है। ओके सो शॉवेल भी आप आयरन का बना लो। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे जाना है और ये शील्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दो बना लो, ठीक है। एक आपके पास रखो और एक आ, रहने दो ऐसे ही। फिर और क्या लगेगा हमें केव में, और लेट मी चेक, टॉर्चेस लगेगी, वो तो है हमारे पास ऑलरेडी। और एक बेड भी ले लो, आई थिंक बेड की ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी ले लेते अगर बाहर निकले और अगर रात हो गई तो फिर हमें सोने के लिए काम आएगा। ओके, और थोड़ी सी डर्ट ले लेते हैं। एंड क्राफ्टिंग टेबल की तो केव में ज़रूरत नहीं, लेकिन कब क्या ज़रूरत पड़ जाए कह नहीं सकते। क्राफ्टिंग टेबल एक रख लो, क्योंकि अगर वेपन वगैरह अगर ख़त्म हो गया तो आप बना बना सकते हो। और आपको कुछ ऊड की लक, लकड़ियाँ लेके चलनी है, क्योंकि अगर ये ख़त्म हो गया, इसकी अगर वो पावर ख़त्म हो गई तो आपको फिर से बनाने के लिए। और मेरी मानो तो एक एक्स्ट्रा लेके चलो तुम। आ, देखो अगर आपके पास आयरन कम है तो एक आयरन की पिकेक्स रख लो और एक स्टोन की रख लो, ठीक है। स्टोन से आप कॉबल स्टोन वगैरह तोड़ लेना और आयरन से बस आप गोल्ड और वो माइन करना। ओके सो आपको ऐसी कुछ तैयारियाँ करके जानी है। एंड आई थिंक बस इनफ होगा, आपके पास इतना भी रहा तो काफ़ी। और अगर आपके पास आयरन बच रहा है तो आप uh, ये कर लो, चेस्ट प्लेट लगा लो आयरन की, इसको, अरे लग जा, हाँ। उसके बाद आप लगाओ इसको हेलमेट आयरन का, उसके बाद आप इसको लगाओ, और क्या लगा सकते हैं, ये क्या है, ये भी तो, ये भी तो सेम ही है, हाँ। इसके बाद आप लेगिंग्स लगा लो और उसके बाद जूते पहना दो भैया को। ओके, और ये शील्ड जो है यहाँ लगा दो। हमारा भैया पूरी तरीके से तैयार है और हमने एक शील्ड एक्स्ट्रा रखी है ताकि हमें बाद में काम आ सके। ओके ऑल राइट, अब मैं जाता हूँ सर्वाइवल मोड में और हम जाएंगे केव को एक्सप्लोर करने। चलो तो आपके लिए मैं आ चुका हूँ सर्वाइवल मोड में। अरे उत्तर जा भैया, हाँ चलो। अब सबसे पहले हम ढूंढेंगे केव। तो पहले हाथ को एम्प्टी कर लो, स्वॉर्ड ले लो लगे तो हाथ में, और चलो केव ढूंढने। तो केव जो है आसानी से मिल जाएगी। अब देखो केव में भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं। नंबर वन एकदम नॉर्मल केव, छोटी सी, या फिर ऐसी बड़ी वाली, मतलब जो आपको नीचे तक ले जाएगी, कम से कम पचास चालीस तक ले जाएगी आराम से, फिर आपको नीचे डिगिंग करनी पड़ेगी। नंबर टू जो डायरेक्ट इतनी नीचे तक होती है, मतलब वो लेन टाइप के होती है, आपने देखी होगी कहीं ना कहीं, तो कभी ना कभी देखी होगी। ये इस तरीके की, देखो नाम लिया और मिल गई, इस तरीके की डायरेक्ट ऑलरेडी पूरी माइन की हुई सीधा नीचे तक जाती है। तो मैं इसी केव में जाना चाहता हूँ। तो देखो यार, अब यहाँ पर जाने के मेरे पास दो रास्ते, एक तो मैं इसे तोड़ तोड़ कर तोड़ तोड़ कर नीचे तक जाऊँ, नहीं तो एक और रास्ता है मेरे पास, यहाँ से मैं सीधा पानी में जंप मारूँ, लेकिन जंप पानी में ही होनी चाहिए, नहीं तो भैया गुद्दी टूट जाएगी, मर जाओगे, सब कुछ चला जाएगा। तो पानी में ही जंप मारनी है। तो मैं पानी में जंप मारने के लिए क्या करूँगा, पहले रिस्क नहीं लूँगा, मैं यहाँ पर डर्ट प्लेस करूँगा आराम से, ताकि मेरा फेस पानी तक जाए, मतलब मेरी बॉडी पानी के ऊपर रहे बराबर से। हाँ, अब मैं जंप मारने के लिए पूरी तरह तैयार हूँ और आराम से इजी जंप मार दो। हू, नो डैमेज। फॉल डैमेज से अगर आपको बचना है तो इसी तरीके से आपको सर्वाइव करना पड़ेगा। ओके, देखो भाई मुझे मिल गया यहाँ पर आयरन। अभी एक बात यहाँ पर देखने वाली है, अब हमारे कोऑर्डिनेट्स है ट्वेंटी वन। अब यहाँ पर कितने रास्ते जा रहे हैं, देखो तीन रास्ते जा रहे हैं। तो अभी आपको क्या करना है, अगर मुझे सपोज अगर मुझे सीधे रास्ते में जाना है तो मुझे बस ये जो रास्ते हैं ना, यहाँ जहाँ पर मैं गया नहीं हूँ वहाँ पर वन टू थ्री एंड ये टॉर्च, बस बढ़िया। यहाँ पर भी इसी तरीके से कर दो, वन डर्ट इसलिए मैंने लाई थी यहाँ पर, वन टू एंड यहाँ पर लगा दो एक टॉर्च। और भैया टॉर्च यार मुझे फिर से क्रिएटिव में जाना पड़ेगा। ओके, और अब मुझे जाना है यहाँ पर, तो आराम से देखो यहाँ पर मुझे आयरन मिल गया, इस आयरन को कलेक्ट कर लो।
इसी तरीके से। ओके बढ़िया, जितना मिले उतना कलेक्ट कर लो और फिर नीचे जाओ। अभी, अभी जाने का एक और आ, अच्छा तरीका है, मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप नीचे जाओ caves, caves में टॉर्चेस लेफ्ट को प्लेस करो। कहाँ पर? लेफ्ट को। तो जब आप रिटर्न आओगे ना तब टॉर्चेस राइट में दिखनी चाहिए। ये मैंने बहुत बार आपको आ, मेरे सर्वाइवल मोड में भी कहा है। मतलब जब भी आप केव में जाओ तो टॉर्चेस जो है लेफ्ट में प्लेस करो, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से। मतलब अगर ये देखो यहाँ पर ये ख़त्म, ख़त्म हो गई कि हाँ, यहाँ पर देखो ये ख़त्म हो गई। अब मैं जब भी आऊँगा, अरे टॉर्चेस राइट में, वाह रे वाह, बराबर जा रहा हूँ मैं। ये देखो टॉर्चेस राइट में बराबर जा रहा हूँ। अगर आप भूल भुलैया में फंस गए तो यही आपको बचाएगा। ओके अब देखो ये केव खत्म हो गई, बस इसको सिंपली आपको क्या करना है, बंद कर देना है इस तरीके से। One two three, one two three, बढ़िया। चलो अगली केव में जाते हैं। ये जो केव थी जिसको हमने तोड़ा था, मतलब जिसको हमने बंद किया था, बस इसको ऐसा तोड़ दो और यहाँ पर एक टॉर्च प्लेस कर दो। लेफ्ट में टॉर्च होनी चाहिए, जब भी आप एंट्री मारो लेफ्ट से ही एंट्री मारो। ये देखो ये सामने मुझे स्केलेटन दिख रहा है। अब मैं जाता हूँ मेरे सर्वाइवल मोड में और आपको दिखाता हूँ इनको किस तरीके से मारा जाता है केव्स में। तो ये देखो मैं आ चुका हूँ सर्वाइवल में, अभी मुझे स्केलेटन आराम से मार सकता है। अब मेरे हाथ में आप देख सकते हो शील्ड है, दिख रही ना आपको शील्ड मेरे हाथ में? हाँ, तो यहाँ पर एक मकड़ी भी है, यहाँ पर बहुत कुछ है। तो देखो सबसे पहले आप आपके आवाज़ से जजमेंट लगा सकते हो। ये देखो ये आ गया मेरे पास। अब ये मुझे मार नहीं सकता, मैंने शील्ड इक्विप कर रखी है। शील्ड इक्विप करने के लिए आपको डबल टैप करना है बीच वाले स्क्रीन के ऊपर। ओके, वो चार कंट्रोल्स के बीच वाला जो कंट्रोल उसको डबल टैप करना है जब आपकी शील्ड इक्विप हो जाएगी। और संभाल कर ये शील्ड अनलिमिटेड नहीं होती है, इस पर अगर ज़्यादा वॉर, वॉर अगर हुए तो फिर ये टूट जाएगी। ठीक है, तो अभी आपको क्या करना है, फटाफट से नीचे जाना है, फिर से शील्ड इक्विप करनी है और अभी जाकर एक को पकड़ के पिटना है। एक को पहले ख़त्म कर दो, फिर सेकंड, सेकंड वाले को देखो, पहले टॉर्च प्लेस कर दो अपन, तो भाई ज़ॉम्बीज आते ही रहेंगे। ठीक है, टॉर्चेस हर बार संभाल कर प्लेस करना। ओके, मकड़ी को तो बस दो ही इसमें मर जाएगी मकड़ी, कोई टेंशन नहीं। ओके ऑल राइट, अब हम इक्कीस पर है। तो देखो यार, जब आप पंद्रह के नीचे जाओगे ना तो आपको बहुत संभाल कर चलना होगा, क्योंकि पंद्रह के नीचे मिलते हैं बहुत खतरनाक वाले ज़ॉम्बीज जिनका नाम है slime chunks. Okay all right, अब ये गोल्ड है क्या? यप, ये गोल्ड मुझे मिल गया। यहाँ से गोल्ड कलेक्ट कर लो। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर दो रास्ते जा रहे हैं। अब मुझे क्या करना है, मैंने गोल्ड कलेक्ट कर लिया यहाँ से। अब देखो आपको कहाँ जाना है, आपको डिसाइड करना है, ऊपर जाना है या नीचे जाना है। मैं प्रीफर करूँगा हर बार पहले नीचे जाओ, क्योंकि जितना नीचे जाओगे उतनी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज है अच्छा माल मिलने की। तो नीचे जाने का तय करो। और उसके बाद यहाँ पर मैंने एक टॉर्च प्लेस कर दी।
अब ये रास्ता ऊपर जा रहा है तो मैं यहाँ से फिर से रिटर्न आता हूँ। देखो मेरी टॉर्चेस हर बार लेफ्ट में प्लेस हो रही है, वो मुझे आदत सी पड़ गई है। आप भी एक दो बार ट्राई करोगे आपको आदत पड़ जाएगी। अब इस तरफ चलो ऊपर की तरफ, यहाँ पर स्पॉनर्स वगैरह भी होते हैं। ये लो एक और स्केलेटन आ गया, इसको तो ऐसे निपट लो। देखो इनका एक टाइम इंटरवल होता है, जब आप जब वो तीर मारते हैं ना वो कुछ टाइम के लिए रुक रहे हैं देखो। और अगर आपने शील्ड इक्विप की तो, और अगर वो आपके पास है अंदर कुछ भी नहीं तो उनको उनका तीर फिर से लगता है, ठीक है। तो जैसे वो तीर मारे फटाक से आगे जाओ, फिर से शील्ड इक्विप कर लो। ये देखो अभी गया, अभी नहीं बचेगा ये। चलो ऑल राइट, तो आपको इस तरीके से सर्वाइव करना है। ओके, तो मैं यहाँ पर बहुत बड़ी जगह पर आ चुका हूँ एक, अरे लग जा टॉर्च। ओके ऑल राइट, अब यहाँ पर एक रास्ता ऊपर की तरफ भी जा रहा है, तो ऊपर तो हमें जाना नहीं है, तो सिंपली हमें जो रास्ता दिख रहा है वहाँ पर निकल जाओ और ये सब कलेक्ट करो, ठीक है। ऐसा मत समझो कि यार मेरे पास बहुत सारा पड़ा है, आऊँगा ले लूँगा, ना मुन्ना ना, एक बार क्यों एक्सप्लोर कर ली ना मतलब कर ली, फिर बाद में इसके में घुसना भी नहीं, ठीक है। जो मिलता है सब कुछ बटोर लिया करो,
A few moments later.
आते जाना है। अब मैं आ चुका हूँ ट्वेंटी सेवन के पास और यहाँ पर मुझे लग रहा है थोड़ा सा खतरा, तो आप सिंपली पहले आपका रास्ता ठीक कर लो आने जाने का, क्योंकि अगर खतरा देखे तो कल्टी मारने के लिए ईजी होता है। तो देखो अब मैं ऐसे सीधा पानी में भी जा सकता हूँ, लेकिन अगर आगे कुछ खतरा रहा तो फिर मुझे आने के लिए दिक्कत हो जाएगी, इसलिए मैं ये देखो मैंने मेरा रास्ता बना लिया। अब आराम से मैं इस पानी को लेते लेते नीचे आऊँगा। यप ओके, अब हम आ चुके हैं और एक अलग जगह पर। अब मैं आपको बता दूँ, ऐसी जम्बलिंग वाली अगर क्यों आपको मिल गई जहाँ पर बहुत सारे रास्ते और आपको समझ नहीं आ रहा है भाई कहाँ निकलूँ कहाँ जाऊँ, ऐसे केसेस में आपको अभी बताऊंगा कैसे एग्जिट करना है ऐसे केस से। तो यहाँ पर ये बंद हो गया, यहाँ पर बहुत सारा कोल पड़ा है, सारा कोल जमा कर लेना। उसके बाद चलो फिर से जाते हैं। अब ये एक रास्ता हमने कवर कर लिया, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। यहाँ से निकलो ऊपर की तरफ, ऊपर निकलना है ना सिंपली आप पानी के अंदर अंदर चले जाओ और बस ऊपर का बटन दबाकर इसमें पानी के अंदर चले जाओ, ऊपर का बटन दबाकर आराम से निकल जाओगे। ऑलराइट ओके, ये रहा क्रीपर भैया, इससे थोड़ा संभाल कर रही हो। यहाँ और एक चीज़, ये मॉब्स पानी में नहीं आ सकते, ठीक है, तो आप इनका फ़ायदा उठा सकते हो। थोड़ा कोशिश करो इसको मारने की, फटेगा फटेगा फटेगा। ओके, पानी में शील्ड इक्विप नहीं होती है, इस चीज़ का ध्यान रखना। और पानी में आपको फिर ज़्यादा डैमेज भी नहीं होता है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना। तो शील्ड जब भी इक्विप करो तो संभाल कर इक्विप करो। पानी में ये लो भाई नीचे हो गया लावा। और हम हमारी अभी आप लेवल देख सकते हो क्या है, फोर्टीन ट्वेल्व। एक और चीज़, अरे मैं भूल गया, देखो आपको शुरुआती दौर में बताना भूल गया, वाटर बकेट लेके रखो। अरे सॉरी गाइज मैं सच में भूल गया, मुझे याद था लेकिन यार क्या पता मैं कैसे भूल गया। एक और चीज़, अभी आते हैं मेन चीज़ के ऊपर। जब आप ऐसे डायमंड ढूंढने आ जाते हो ना नीचे, तब आपको किस तरह से सर्वाइव करना है ये बताऊंगा आपको। देखो मैं जाता हूँ क्रिएटिव में फ़िलहाल, क्योंकि मेरे को चाहिए कुछ वाटर बकेट।
अभी यहाँ पर सर्च करना पड़ेगा। आपको भी लेके रखनी भाई वाटर बकेट, दो लो एक लो, आपके ऊपर डिपेंड करता है, एक ही लो काफ़ी है। तो जब भी आपको ऐसा लावा दिखे, सिंपली ये ब्लॉक है ना, बाजू का ब्लॉक, लावा पर मत पानी डालना, बाजू के ब्लॉक के ऊपर पानी डालना, लावा उठाना, फिर से पानी कलेक्ट कर लेना, एक टॉर्च प्लेस कर देना, और फिर से आपका जो पानी है वो मैंने, अरे यार मैं अभी क्रिएटिव में हूँ भैया, ओके सॉरी, मुझे सर्वाइवल में जाने दो। हाँ, और क्या करना है, हम्म, मुझे पानी फेंकना पड़ेगा अभी कहा तो। ओके ओके, आपको इस तरीके से पानी जमा कर लेना है। अब ये जो है ये बन गया ऑब्सिडियन, और ऑब्सिडियन से आप नेदर पोर्टल बना सकते हो। अब मैं हूँ इलेवन वाई कोऑर्डिनेट पर, मतलब यहाँ पर मुझे डायमंड मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, लेकिन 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 रुको, इसी के साथ मुझे यहाँ पर लावा मिलने की बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो अब मुझे अगर यहाँ पर mining करनी है तो सिंपली मैं क्या करूँगा, इस ब्लॉक पर खड़े रहूँगा और फिर सामने वाले ब्लॉक को तोड़ूंगा, क्योंकि भाई यहाँ डायमंड कभी भी मिल सकता है और लावा भी। ये देखो नीचे लावा है पूरा, आपको दिखाता वो भी थोड़ी देर में, देख सकते हो। ये देखो, ये चीज़ बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है यहाँ ट्वेल्व कोऑर्डिनेट पर जब आप भी mining करते हो तो यहाँ पर लावा मिलता ही मिलता है, इसलिए संभाल कर mining करना भैया, मेरे ने तो मर जाओगे। ये देखो, तो आपको संभाल कर माइन करना है। इसमें डर्ट पर खड़े हो जाओ और फिर माइन करो। और मैंने आपको कल एक चीज़ कही थी, जिस ब्लॉक पर खड़े हो उस ब्लॉक पर, उस ब्लॉक को कभी माइन मत करना, उसके बाजू वाले ब्लॉक को ही माइन करना। मतलब आपको अगर इस ब्लॉक को माइन करना है तो आपको बाजू के ब्लॉक पर खड़े होना चाहिए, ठीक है। और एक बात मैं आपको बता दूं आपके इन्फॉर्मेशन के लिए, ऑब्सिडियन आपके आयरन पिकेक्स से नहीं टूटेगा, उसके लिए लगती है डायमंड की ही पिकेक्स, तो इस बात का ध्यान रखना। चलते ऊपर,
2,000 years later.
यहाँ पर मैं फंसा हूँ, मुझे पता नहीं रास्ता कहाँ पर है, यहाँ पर बहुत सारे रास्ते हैं और मैं अटक चुका हूँ, मुझे ऊपर आना है, कैसे आऊँगा मैं? तो सिंपली आपको क्या करना है, ऊपर ये लो आपकी पिकेक्स, इसको तोड़ो और बाजू वाला ब्लॉक भी तोड़ो। उसके बाद इस ब्लॉक के नीचे खड़े रहो और इस ब्लॉक को तोड़ो, ठीक है। फिर से इस ब्लॉक को तोड़ो और नीचे से डर्ट प्लेस करके ऊपर निकल जाओ। ओके, अब फिर से अपनी पिकेक्स लो और पिक करो और ऊपर तोड़ते चलो। ओके ऑल राइट, अभी इसको भी तोड़ो एंड फिर से डर्ट लो और ऊपर बढ़ते चलो और सामने एक टॉर्च लगा दो और ऊपर जाओ। अरे यार सॉरी, अभी सिंपली फिर से पिक करो और इसे तोड़ो।
ओके, अब सिंपली फिर से इसको तोड़ो और डर्ट प्लेस करके ऊपर निकल जाओ।
A few moments later.
Okay, सो मुझे ऐसा लगता है कि अभी मुझे रास्ता मिल जाएगा क्योंकि डर्ट आ गए ना, डर्ट ये बहुत जल्द, आ, ज-, जब डर्ट आनी शुरू हो जाएंगे ना, ऐसा समझ लो आपको रास्ता अभी जल्दी मिल जाएगा। और मैं पानी में बाहर निकला, वाओ। सिंपली ऊपर आओ, ऊपर आओ, ओ माय गॉड, ये लो, मैं बहुत अननोन जगह पर आ चुका हूँ अभी। वो रहा विलेज। ऑल राइट, सो देखा आपने मैं कितने इजीली बाहर आ गया, सब कुछ आपके सामने, किसी भी तरह की चीटिंग वगैरह मैंने कुछ नहीं की है। तो आप भी इसी तरीके से आराम से सर्वाइव कर सकते हो और के उसको एक्सप्लोर कर सकते हो। बस आपको मैंने जो कहा है वो याद रखना, टॉर्चेस लेफ्ट साइड में प्लेस करते जाना और, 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 और वाटर बकेट का ठीक से यूज़ करना एंड मॉब्स को संभाल कर मारना, ठीक है। ये दो तीन चीज़ें ध्यान में रखो मेरी, एंड आप आराम से, आ, किसी भी केव को एक्सप्लोर कर सकते हो, वहाँ से बाहर निकल सकते हो। तो ये रहा हमारा किला, हम चलते हैं फिर से हमारे किले के अंदर। ओके, सो आई थिंक मैंने आपको अच्छे से बता दिया है किस तरीके से एक्सप्लोर करना है केव को। अभी भी मैंने आपको बस ऐसे बेसिक चीज़ें बताई है, ज़्यादा एडवांस चीज़ें नहीं बताई है, वो मैं आपको बताऊंगा आगे आगे। अब कल हम बताएंगे आपको कि माइन शाफ्ट को किस तरीके से एक्सप्लोर किया जाता है। माइन शाफ्ट क्या होता है वो आपको कल बताऊंगा अच्छे से। तो स्टे ट्यून, सब्सक्राइब करके रखिए एंड बेल को ऑल पर प्रेस करके रखिए ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आ जाए। So that's it for today guys, good bye and take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।